नमस्कार, इस बार हमारे साथ Hot Seat पर हैं एक खास मेहमान वित्त मंत्री अरुण जेटली। जेटली जी, सबसे पहले जो आप लोगों के बजट का विरोध इस बात पे हुआ है और आपके अच्छे मित्र और पुराने पूर्व मुख्यमंत्री ने ही कहा है कि कांग्रेस मुक्त भारत भी नहीं हो पाया, हो पाया होगा शायद, लेकिन कांग्रेस मुक्त बजट ही नहीं हो पाया। और सोनिया गांधी ने खुद ये बयान दिया है कि आप लोगों ने सिर्फ नाम बदले हैं, लेकिन जो स्कीम यूपीए के समय थे उसी स्कीम को आपने जारी रखा।
देखिए, कांग्रेस एक विचित्र दल है। आधी कांग्रेस कहती है ये हमारा बजट है और आधी कांग्रेस कहती है बहुत खराब बजट है। अब एक परिवार के दो सदस्य कांग्रेस में हैं, एक ने कहा हमारा है, दूसरे ने कहा बहुत खराब है। तो इसलिए कांग्रेस की आलोचना को मैं बहुत सीरियसली लूं, क्योंकि उनकी कंसर्टेड स्ट्रैटेजी क्या है और वो पॉइंट क्या है जो बतलाने का प्रयास कर रहे हैं, मेरे अभी स्पष्टता से समझ में नहीं आया।
आपको क्या लगता है, क्योंकि देखिए आपने बार प्रधानमंत्री ने भी ये बात कहा था कि गोवा में जब वो थे उन्होंने कहा था कि हमें थोड़े दिन और इंतज़ार करना पड़ेगा, आपने भी वार्निंग सिग्नल्स दिए थे, लेकिन इस बजट से बहुत उम्मीद थी लोगों को, थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट हुआ है लोगों को, उनको लगा है खासतौर पे मिडिल क्लास को।
देखिए देखिए मिडिल क्लास तो बहुत खुश है इस बजट से। इस देश के मिडिल क्लास में एक व्यक्ति नहीं होगा जिसमें टैक्स रिलीफ नहीं मिला। मिडिल क्लास ये नहीं कहता कि मेरे टैक्सेस बढ़ा दिए जाएं। ये कांग्रेस की नीति थी जो हाई टैक्स गवर्नमेंट थी। मैं तो अपनी विचारधारा से ये मानता हूं कि लोगों की जेब में अधिक पैसा हो, वो खर्च भी ज़्यादा करें जिससे अर्थव्यवस्था चले, वो जोड़े भी ज़्यादा जो पैसा अर्थव्यवस्था के भीतर आए। मैं आज यकीनन कह सकता हूं कि पिछले सतासठ वर्ष में एक बजट ऐसा नहीं है जिसने एक पारी में तीनों श्रेणियों में पचास-पचास हजार की छूट दी है। कांग्रेस के बजट्स में मिलती थी तो एग्जेम्पशन दस हजार बढ़ता था, एग्जेम्पशन बीस हजार बढ़ा, एक लाख अस्सी हजार से दो लाख। लेकिन मैंने एग्जेम्पशन बढ़ाया, मैंने हाउसिंग लोन्स के लिए इंटरेस्ट सुविधा बढ़ाई, मैंने एटीसी की फैसिलिटी लाख से डेढ़ लाख की, तो तीन श्रेणियों में पचास-पचास हजार रुपया बढ़ा देना, जिसमें हर व्यक्ति को पाँच सात हजार से लेकर चालीस पैंतालीस पचास हजार तक का लाभ मिले अगर वो अपनी टैक्स प्लानिंग करता है। मुझे नहीं याद कि इससे पहले किस किस बजट में इतनी सुविधा मिडिल क्लास को मिली हो।
लेकिन कॉर्पोरेट जगत की अगर आप बात करें, और उनको भी काफ़ी उम्मीद थी आप लोगों से, एक सेंस ऑफ डिसअपॉइंटमेंट उनसे भी नजर आती है।
मुझे ऐसी कोई डिसअपॉइंटमेंट नहीं मिली।
कॉरपोरेट जगत चाहता है कि इस देश की अर्थव्यवस्था तेजी से चले। मेरे सामने सबसे बड़ी चुनौती थी कि रास्ते में जो रोड ब्लॉक्स कांग्रेस ने स्वयं के लिए ही खड़े कर दिए थे, उन रोड ब्लॉक्स को मैं कैसे उठाऊं। पुराने प्रधानमंत्री जी ने कहा कि रोड मैप क्या है। मेरा पहला रोड मैप तो यह था कि मैं रोड को साफ करूं। आपने टाई अप कर दिया रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स में, कोई ना कोई हल ढूंढकर उस विषय को मैं समाप्त करूं। जीएसटी सालों सालों से चर्चा चली आ रही है, मैं उसको आगे लेकर जाऊं। आपने एफडीआई में कोई निर्णय लेने थे तो ऐसे निर्णय लिए जहां पे जाकर एकदम ट्रैफिक जैम सिचुएशन समाज में पैदा हो जाए जो लागू ना हो पाए। तो मैंने जो सेक्टर्स खोलने थे उसके संबंध में मैंने निर्णय लिए।
तो क्या क्या ये रीथिंकिंग जो रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स के लिए हुआ किया गया है, क्या ये कॉर्पोरेट जगत को याद में ध्यान में रखते हुए, और क्या प्रधानमंत्री का भी कहते हैं कि बहुत हद तक उनका भी एक दखल था इस मामले पे?
देखिए, मैंने रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स पे चार चीज की हैं। पहले इस बात को री एम्फसाइज किया है, मैं पार्लियामेंट के अधिकार नहीं छीन सकता। पार्लियामेंट को अधिकार है रेट्रोस्पेक्टिव कानून बनाने का, हर देश में है। दूसरा, नीति के नाते ये सरकार नहीं बनाएगी, ये मैंने भविष्य के लिए अश्योरेंस दिया। जो पुराना कानून आया उस कानून के तहत नए नोटिस असेसिंग ऑफिसर्स नहीं निकाल सकते, उसका मैंने मैकेनिज्म बना दिया। अब चौथी समस्या थी कि जो पिछली सरकार कर गई है मैं उसका क्या करूं। अब वो मामले कोर्ट में हैं, वो मामले आर्बिट्रेशन ट्राइब्यूनल में हैं। मेरे पास दो रास्ते से, या मैं लेजिस्लेशन से उस डिस्प्यूट को समाप्त करूं या कोर्ट अपने फैसले करता रहे, मैं उसको स्वीकार कर लूं। मैंने दूसरा रास्ता चुना है। In any case it brings that process to an end, either by legislation और बाय जुडिशियल वर्डिक्ट। मैं इस झगड़े में पड़ूं कि मैं लेजिस्लेशन लाकर लिटिगेशन में इंटरफियर करने लग पड़ूं और फिर वही कांग्रेस मेरे ऊपर सवार हो जाए कि आप उनकी मदद कर रहे हो। तो इसलिए जो लीगली और पॉलिटिकली करेक्ट रास्ता था, मैंने वो रास्ता लिया है। इस देश के टेरर टैक्सेशन ढांचे की व्यवस्था की, की जो क्रेडिबिलिटी थी, विश्वसनीयता थी, कांग्रेस ने उसको समाप्त कर दिया था। जैसे पॉलिसी पैरालिसिस शब्द का प्रयोग होता था, वैसे टैक्स टेररिज्म का प्रयोग होता था। आज मैंने यह परिस्थिति खड़ी की कि टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन को स्मूदन करने के लिए रेट्रोस्पेक्टिव टैक्स के अलावा आपकी ट्रांसफर प्राइसिंग पे बीसीओ लिटिगेशन कोर्टों में चल रही है, हजारों करोड़ रुपए उसमें फंसे हुए हैं, इन्वेस्टर उसकी वजह से दूर भाग रहा है। तो डिटेल गाइडलाइंस का लॉ लाना, मेरे पास सिर्फ 45 दिन थे ये सब कुछ करने के लिए।
बट मिस्टर जेटली, मैंने आपको जितने भी सवाल पूछे उसमें सब आपने कांग्रेस का नाम लिया। आप लोग बार बार यही बात करते हैं और यही तर्क दिया जाता है सरकार की तरफ से कि हम लोग वो अच्छे दिन अभी नहीं ला पाएंगे, हमें रुकना पड़ेगा इसीलिए क्योंकि यूपीए ने खजाना खाली कर दिया।
नहीं, मुझे एक बात बताइए, मैं एक
जब आप बजट लिख रहे थे या बना रहे थे कि क्या आपके ध्यान में कांग्रेस जो करे तो उसको उल्टा करना था कि आपका भी अपना कोई एजेंडा था?
नहीं, बिल्कुल नहीं था, मैं कांग्रेस की चिंता ही नहीं कर रहा, लेकिन जो रुकावटें पैदा कर गए थे, रोड ब्लॉक्स पैदा कर गए थी डॉक्टर मनमोहन सिंह साहब की सरकार, उस रोड को क्लियर करना मेरे लिए आवश्यक था। दूसरा, कई नए रास्ते, जैसे नए एफडीआई के मैंने एरियाज ढूंढे, रियल एस्टेट सेक्टर, टाउनशिप्स, इसके विजन के लिए जो दुनिया भर से पैसा आना चाहिए उसकी मैंने इंस्ट्रूमेंट्स, रीट्स वगैरह क्रिएट किए। इसके अलावा इस देश का टूरिज्म बने, बहुत सरल निर्णय था, बहुत पैसा खर्च नहीं होता इसमें, लेकिन ई वीजाज, इलेक्ट्रॉनिक वीजाज आज के युग में, वीजा ऑन अराइवल, कुछ देशों को हम एक्सक्लूड कर सकते हैं, मैंने ये व्यवस्था पैदा की। बैंक कैपिटलाइजेशन, आज बैंक्स अट्ठावन फीसदी लोगों तक पहुंच पाते हैं, लेकिन वो बैंक सौ तक पहुंचे, इसलिए बैंक्स अपनी सरप्लस शेयर होल्डिंग को निकाले, इक्यावन परसेंट तक सरकार के रखे, और उस शेयर होल्डिंग को, उस शेयर होल्डिंग को बैंक्स ही अपनी इंक्लूजन बढ़ाने के लिए उसका प्रयोग करे। ये सारे ऐसे निर्णय हैं जिसमें बहुत सरकारी जेब से लागत नहीं आती थी, लेकिन आप व्यवस्था को आगे बढ़ाने में उसका लाभ उठा सकते हो।
लेकिन जीएसटी और डीटीसी की आपने बात की, लेकिन सबसे बड़ा रोड ब्लॉक विपक्ष उस समय का था। आप लोगों को बहुत सारे ऑब्जेक्शंस थे, उस समय के वित्त मंत्री भी कोशिश कर रहे थे।
देखिए, आप एक बात सुन लीजिए कि सरकार ने अपनी क्रेडिबिलिटी फेडरल स्ट्रक्चर के संबंध में बहुत कमजोर कर दी थी और इसलिए राज्यों को विश्वास नहीं था। आज भी सीएसटी कॉम्पेंसेशन 2010 से पेंडिंग है, दिया नहीं राज्यों को। मुझे पहले देना पड़ेगा उनको मनवाने के लिए कि इस कानून को पास करो। इसलिए उस वक्त की जो सरकार है, it has itself to blame for it. इसमें कोई विपक्ष का रोल था ऐसा नहीं था।
अब आप कैसे मनाएंगे? क्योंकि क्या कांग्रेस शासित राज्य वो इस बार मानेंगे?
देखिए, मैंने
क्या वहां से उन लोगों को रेजिस्टेंस नहीं?
देखिए मैंने सब राज्यों से बात की है, दो मीटिंग्स बुलाई हैं और मुझे राज्यों का पॉजिटिव नोट मिला है इस आधार पर कि मैं जो उनकी अपेक्षाएं हैं उसको पूरा करूं। और उनकी अपेक्षाएं ये हैं कि सीएसटी कॉम्पेंसेशन दीजिए, एक दो मसलों को जीएसटी से बाहर रखिए और वो उन विषयों पे मैं उस रास्ते पे चलूंगा।
अब मैं एफडीआई पे आती हूँ। एक कैबिनेट नोट कॉमर्स मिनिस्ट्री ने मूव कर लिया है on railway infrastructure. BJP in a sense FDI के खिलाफ मानी जाती है, खासतौर पर एफडीआई इन मल्टी ब्रांड रिटेल। अब आप लोगों को पैसे की ज़रूरत है, आपको सब्सिडीज कम करना है, क्या एक यू टर्न सा नज़र नहीं आता?
देखिए, आपकी अंडरस्टैंडिंग ही गलत है। गलत इसलिए है कि हम एफडीआई के खिलाफ कभी नहीं थे। हम सेक्टर वाइज एफडीआई को सोचते हैं। मैं उदाहरण देता हूं, आज रेलवे इन्वेस्टमेंट स्टार्व्ड है और मेरे रेलवे में अगर सुविधाएं देने के लिए एक पैरेलल नेटवर्क और सुपरफास्ट ट्रेन्स बनाने के लिए निजी क्षेत्र का पैसा आता है, बाहर का आता है, एग्जिस्टिंग रेलवे तो सरकार चलाएगी, तो मैं उसका स्वागत करूंगा, मेरी देश में उसके लिए पैसा नहीं है। अगर डिफेंस में आज मैं 100% या 70% डिफेंस इक्विपमेंट विदेशों से खरीद रहा हूं, फॉरेन कंपनीज से ले रहा हूं जो फॉरेन गवर्नमेंट चलाती हैं या गवर्नमेंट कंपनीज चलाती हैं या प्राइवेट कंपनीज चलाती हैं, मैं 51% इंडियन कंपनी से क्यों नहीं बनवा सकता उसको इंडिया में? तो यहां भी देश के हित में है, मेरा फॉरेन एक्सचेंज बचेगा। लेकिन मल्टी ब्रांड रिटेल में मेरे देश का उद्योग नीचे है। मेरे देश में कृषि को छोड़कर सेकंड लार्जेस्ट एम्प्लॉयर जो है वो स्मॉल रिटेल है। मैं सिर्फ मल्टी ब्रांड रिटेल विदेशी दुकानें यहां खुलवाऊं और वो सामान चाइना से लाकर बेचें तो मेरा मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी ठप होता है और जो मेरा अनस्ट्रक्चर्ड रिटेल है, जो सेकंड लार्जेस्ट एम्प्लॉयर है एग्रीकल्चर के बाद, जिसमें 4 करोड़ इस्टेब्लिशमेंट्स हैं, 20 करोड़ जनसंख्या जिसके आधार पर चलती है, 1/6 of India's population depends on it, मैं उनको डिस्टेबलाइज कर दूं तो मुझे, हमें लगता था कि इस क्षेत्र में, सेक्टर में हमारे हित में नहीं है। तो ये हमारी सेक्टर वाइज पॉलिसी है, ये कोई पॉलिसी नहीं है कि अगर मैं एक क्षेत्र में एफडीआई के पक्ष में हूं तो मैं हर क्षेत्र में एफडीआई के पक्ष में हूं।
तो एफडीआई मल्टी ब्रांड रिटेल आप कंप्लीटली रूल आउट करते हैं?
देखिए, अभी हमने पुरानों का क्या करना है इस पे कोई नीति नहीं रही, हमें इस पे चुप हैं, लेकिन हमारी पार्टी इसके खिलाफ थी, ये कोई हमारी सीक्रेट, राजनीतिक सीक्रेट नहीं है।
दूसरा, ट्विटर पे इस बात पे निंदा की जा रही है कि आपने 100 करोड़ तो महिला सुरक्षा पे दे दिया, लेकिन 200 करोड़ स्टैचू ऑफ यूनिटी या सरदार पटेल के स्टैचू पे दे दिया।
मैं आपको एक चीज बतलाऊं, ट्विटर खबर जानने का साधन नहीं है।
आपकी सरकार सबसे ज्यादा यूज करती है ट्विटर को।
देखिए, रिएक्शंस जानने का साधन हो सकता है। अब जितनी एक्सपेरिमेंटल स्कीम्स आती हैं देश में, जितनी एक्सपेरिमेंटल स्कीम्स आती हैं इस देश में, पहले ये साल 1/3 बीत चुका है, 1/3 of the financial year is gone, अगला 1/3 लग जाएगा ये पूरा डीपीआर योजना बनाने के लिए। तो मान लीजिए मैं कोई एम्स या कोई आईआईएम बनाने के लिए इस साल 50 या 100 करोड़ भी देता हूं, तो जब तक जमीन देगी राज्य सरकार, जब तक नक्शा पास होगा, डीपीआर बनेगा, तो मुझे नहीं लगता कि इस साल में वो 10 करोड़ खर्च पाएगी। फिर अगले साल में मुझे उसको 100-200 करोड़ और देना पड़ेगा। ये इस साल की एलोकेशन है, ये पूरी कोई इस देश की जिंदगी भर के लिए महिला सुरक्षा नहीं। कश्मीरी पंडितों के ट्विटर की समस्या ये है कि कम समझ के ऊपर प्रतिक्रिया देना। अब कश्मीरी पंडित, अरे इस साल 500 करोड़ दिया है, और अगर 500 करोड़ में अगले 8 महीने में कोई योजना बनती है और 2-3 महीने लग जाते हैं और आखिरी 6 महीने में इंप्लीमेंट करना शुरू करते हैं, मान लीजिए उनके लिए घर बनाते हैं श्रीनगर में या रिहेबिलिटेशन के लिए जम्मू में, इस बार तो ज़मीन ही नहीं आ पाएगी। तो इसलिए ये इस साल की वैल्यू है, नेक्स्ट ईयर दोबारा आएगी। और मुझे सबसे ज़्यादा हैरानगी हुई कि जो पार्टी 50 साल इस देश सत्ता में रही उसके राष्ट्रीय उपाध्यक्ष कहने लगे अरे 100 करोड़ में क्या होगा। अरे 100 करोड़ इस साल की सैंक्शन है, ये साल एक तिहाई बीत चुका है, एक आध तिहाई और योजना बनाने में बीत जाएगा, तो 2-3 महीने में जितना खर्च होगा उसके लिए पर्याप्त है ये पैसा। अगले साल दोबारा इसका एलोकेशन होगा। बजट 10 साल का नहीं है, बजट 1 साल का है। इसलिए आप ये समझ लीजिए, जहां तक सरदार पटेल का है, मुझे लगता है कि ना ट्विटर वालों को और ना ही कांग्रेस पार्टी को सरदार पटेल के नाम पे कोई एतराज़ होना चाहिए। आपने 600-700 संस्थाएं एक परिवार के नाम पर खड़ी कर दी और एक स्टैचू अगर सरदार पटेल का बनता है तो किसी को इतराज़ नहीं होना चाहिए। मैं आपको बतला दूं, जब सरदार साहब की मृत्यु हुई थी तो मंत्रिपरिषद की बहस हुई और वरिष्ठ मंत्रियों की तो ये अपेक्षा थी कि जिस आदमी ने इस देश को ये मानचित्र, India owes its geography today to Sardar Patel, और उनकी डिमांड थी कि ये स्टैचू विजय चौक में बनना चाहिए, जो बाद में पंडित जी ने पार्लियामेंट स्ट्रीट पे बनने की अनुमति दी थी। The initial demand was to have it right outside parliament in Vijay Chowk. खैर नहीं बना, दूर बना थोड़ा सा, लेकिन अगर राज्य सरकार कर रही है, मुझे इस बात का गर्व है कि हमारी सरकार उस प्रोजेक्ट के साथ खर्च है।
अब लेते हैं छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद जारी रहेगा सिलसिला अरुण जेटली से बातचीत का। मनरेगा लैंड एक्विजिशन एक्ट ये जो है ये यूपीए के फ्लैगशिप प्रोग्राम्स माने जाते थे, 10 जनपद या सोनिया गांधी के करीबी के बिल्स एक्ट्स माने जाते थे। उसमें भी आप थोड़ा सा ट्वीकिंग कर रहे हो, उसमें भी थोड़ा सा बदलाव कर रहे हो। कांग्रेस पार्टी इसको विच हंटिंग की तरह देखती है।
देखिए, रेवेन्यू मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई, फाइनेंस मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई, हर चीफ मिनिस्टर कहता है कि ये लैंड एक्विजिशन एक्ट विकास के लिए रुकावट बन रहा है। मैं किसानों को ज्यादा मुआवजा मिले, मैं इसके पक्ष में हूं, लेकिन उस प्रक्रिया को असंभव कर दिया जाए, मैं इसके पक्ष में नहीं था, लेकिन हो गया। और इसलिए मैं आपसे उदाहरण मांगता हूं, आज इस देश में अफोर्डेबल हाउसिंग के लिए कैसे जमीन आएगी? मैं अमीर आदमी के घर की बात नहीं कर रहा, मैं अफोर्डेबल हाउसिंग की बात कर रहा हूं। आज रूरल रोड्स के लिए कैसे आएगी? मैं डिफेंस मंत्रालय में एक मीटिंग ले रहा था तो नेवी के अधिकारियों ने मुझे कहा, sir navy is not an exempted from the land acquisition act. तो नेवी को अगर किसी पोर्ट के ऊपर अगर अपनी बर्थ्स बनानी है और वो कोई लैंड अक्वायर करना है वहां पर, तो उनको भी 4 साल और 9 महीने लगेंगे नेवी के लिए लैंड मिलने में, अगर अक्वायर होता है। तो इसलिए ये जो कानून बना है, मुआवजा बढ़ाइए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन विकास के लिए जमीन चाहिए। इस देश विकास को इस देश ने अभी गुड बाय नहीं किया। We haven't said good bye to development in this country. और दिक्कत आती है, मेरी तो दो तरफ से आलोचना हो सकती है। एक लोग कह रहे हैं कि आप एसेट क्रिएशन क्यों कर रहे हैं, MNREGA should be just money going down the drain without asset creation, ये कांग्रेस पार्टी का स्टैंड है। दूसरे आलोचकों का जो टेलीविजन स्टूडियो में पंडित बैठते हैं आपके यहाँ, वो कह रहे हैं कि इसको अबैंडन कीजिए। लेकिन मैंने ये रास्ता चुना है कि इस देश में रूरल एम्प्लॉयमेंट भी चाहिए और इस देश में एसेट क्रिएशन भी चाहिए।
और एंटनी जी को आप क्या कहना चाहते हैं जब वो कहते हैं कि FDI in defence national security को थ्रेट होता है?
देखिए, 100% विदेशी कंपनी और विदेशी सरकार से खरीद लीजिए, लेकिन 51% अगर इंडियन कंपनी होगी उससे खरीदोगे तो राष्ट्रीय सुरक्षा को खतरा होगा। मुझे एंटनी साहब का यह तर्क बिल्कुल समझ में नहीं आया। You can buy 100% from foreign governments, from companies owned by foreign governments, but don't buy from a 51% Indian held company.
Mister Jaitley, मैंने कल अपने वाइफ से बात की और तब उन्होंने कहा कि she is very happy with the budget और हाउस होल्ड पे कोई ज़्यादा खर्चा नहीं आएगा। लेकिन आप को कुछ अफसोस है जो आप करना चाहते थे वो आप इस बजट पे नहीं कर पाए और आगे करेंगे?
मुझे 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 देखिए, ये तो आरंभ है, इट्स द बिगिनिंग. अब मैं अपना फिलॉसफी आपको बतला दूं, मैं बिल्कुल हाई टैक्सेशन में विश्वास नहीं करता और इसलिए आज सरकार की जेब में पैसा बहुत कम था, ये तो मुझे एक लेगेसी विरासत में मिला था। और कल अगर मेरी जेब में पैसा ज़्यादा होता है सरकार की, तो मैं टैक्स पेयर को सबसे कम बर्डन करना चाहूँगा। मैं उदाहरण देता हूँ, एक एम्प्लॉय को, आप भी उसमें शामिल होंगे, आठ सौ रुपये महीना कन्वेयंस का डिडक्टेबल है। मेडिकल के लिए साल का एक परिवार के लिए पंद्रह हजार। अब परिवार में एक व्यक्ति भी कोई डिजीज है तो पंद्रह हजार क्या है आज के युग में। अब इन क्षेत्रों को आगे देखने के लिए यह आवश्यक है कि मेरी जेब में थोड़ा सा पैसा हो। मेरी नीयत स्पष्ट है, मेरी दिशा स्पष्ट है। मैं छोटे और मिडिल लेवल टैक्स पेयर के ऊपर बोझ नहीं देना चाहता, मैं उसको रिलीफ देना चाहता हूं। ये आलोचना मैंने कहीं पढ़ी कि ये बीजेपी की कंस्टिट्यूएंसी या मिडिल क्लास, आप उसकी मदद करना चाहते हो, तो मैंने तो अपने बजट में तीन बार शब्द का प्रयोग किया कि इस देश के कई गरीब लोग ऐसे हैं जो अस्पायर करते हैं, एस्पिरेशनल क्लास हैं, और they are a part of the neo middle class now, और इसलिए इस मिडिल क्लास का साइज देश में बढ़े, वो एक विकास का चिन्ह होगा। मुझे उस पर कोई आ, कहने में संकोच नहीं है कि गरीब आदमी और ये क्लास मेरी प्रायोरिटी और प्रेफरेंस रहेगी।
मिस्टर जेटली, जाते जाते एक दो सवाल और। सबसे पहला, कल सोनिया गांधी ने खुद कहा कि आप लोगों ने जो IT का एग्जेम्पशन नोटिस पे सवाल उठाया है वो पॉलिटिकल विच हंटिंग है।
देखिए, अगर कानून टूटता है तो उसकी लेजिटिमेट इंक्वायरी होगी। हर राजनीतिक दल को अधिकार है पैसा इकट्ठा करने का, उसकी कंडीशन है कि वो पैसा सिर्फ पॉलिटिकल पर्पस के लिए इस्तेमाल होगा, इसीलिए इनकम टैक्स की छूट है उस पैसे पर। It's tax exempted money. जो पैसा आपके और मेरे पास लिए खर्च होना चाहिए था, अगर उस पर टैक्स आता तो ये पैसा टैक्स एग्जेम्प्ट दिया गया ताकि पॉलिटिकल पार्टी डेमोक्रेसी में अपनी एक्टिविटी चलाए। उस पैसे को आपने एक न्यूज़पेपर कंपनी को डाइवर्ट कर दिया। न्यूज़पेपर कंपनी ने अखबार बंद कर दिया था, उसको आगे एक प्रॉपर्टी कंपनी ने टेक ओवर कर लिया और उस पैसे का इस्तेमाल अब रियल एस्टेट के लिए हो रहा है। The purpose of exemption is violated. Doctor Swami ने एक कंप्लेन की इनकम टैक्स विभाग को। इनकम टैक्स विभाग ने उन दोनों कंपनियों से पूछा कि सच में तुम्हारे पास क्या एग्जेम्प्टेड पैसा आया है, तो आप बताइए आपकी आमदनी क्या है, आपके ऑब्जेक्ट्स क्या हैं, आप काम क्या करते हैं और अपनी बैलेंस शीट दीजिए, आपके पास पैसा कहां से आया। अगर वो कहते हैं कि ये पॉलिटिकल मनी हमारी रियल एस्टेट बिजनेस में लगी हुई है, तो फिर पॉलिटिकल पार्टी से पूछ सकते हैं, भाई तुम पॉलिटिकल पैसा उधर काहे को बेच रहे हो? क्या मैं बीजेपी का पैसा जो टैक्स एग्जेम्प्टेड मनी है किसी बिजनेस हाउस को दे सकता हूं? और अगर सरकार कहे कि इसकी हम जांच करना चाहते हैं कि टैक्स एग्जेम्प्टेड मनी कोई मिसयूज ना हो, तो इसमें विच हंट क्या है, आप जवाब दीजिए।
पॉलिटिकल
If the Congress party has a reply on merits, they must give that reply.
Sonia Gandhi का ये भी कहना है कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का पोस्ट उनको मिलना चाहिए और आप लोग जो कर रहे हैं और डिनाई कर रहे हैं वो एकदम गलत है।
देखिए, she should study history and contemporary politics is also a part of history. उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ बासठ और उन्नीस सौ सतासठ, चारों बार कांग्रेस पावर में थी, किसी की पचपन सीट नहीं आई लोकसभा में, कोई लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं था। सतहत्तर का एक्ट, उसका संबंध सिर्फ सैलरीज और परक्विजिट से है। वो पास होने के बाद सेवेंटी, एट्टी और एट्टी फोर का इलेक्शन तो सेवेंटी सेवन के बाद हुआ, कांग्रेस पावर में थी, कोई ऑफिशियल लीडर ऑफ ऑपोजिशन नहीं था। आज उनका कहना यह है कि जो नियम हम दूसरों पे लागू करते थे, जो उन्नीस सौ बावन पे चला आ रहा है, वो आज मुझे तकलीफ दे रहा है, और क्योंकि मैं ऑपोजिशन में हूं और मेरे पचपन नहीं आए, तो इसलिए कोई लीडर ऑफ ऑपोजिशन आप मुझे दे दो और कानून बदल दो।
मतलब उनको लीडर ऑफ ऑपोजिशन का पोस्ट नहीं मिलेगा।
वो कह रहे, देखिए ये स्पीकर तय करेंगे, वो स्पीकर तय करेंगे, लेकिन जो कानून उन्नीस सौ बावन से चल रहा है, क्योंकि कांग्रेस हार गई, वो कानून बदल दिया जाए, उस कानून का अर्थ बदल दिया जाए। ये तो इंदिरा जी ने इमरजेंसी में किया था कि जब भ्रष्टाचार का आरोप मेरे चुनाव पे लगेगा तो मैं बैक डेट से चुनाव बदल, वो भी रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट किया था उन्होंने।
और आखिरी सवाल, अध्यादेश की बात करें, ट्राई बिल की, क्या उसकी जरूरत थी?
बिल्कुल जरूरत थी, और इसलिए जरूरत थी कि नंबर एक, किसी भी प्रधानमंत्री को अपना सहायक चुनने का अधिकार होता है।
अब जब निपेंद्र जी को चुना उन्होंने तो एक सवाल आया, वो टीआरएआई के मेंबर चेयरमैन रह चुके हैं। इस देश में कम से कम 10-12 रेगुलेटर हैं। सभी रेगुलेटर्स में सामान्य परंपरा है और नियम में लिखा है कि रेगुलेटर रेगुलेशन से हटने के बाद दो साल तक सरकार में वापस नहीं जा सकता। लेकिन इस कानून में लिखा है कि जिंदगी भर नहीं जा सकता। तो इसको उन कानूनों के साथ पैरिटी पे लाना, और प्राइम मिनिस्टर को लगता है कि आठ साल पुराना कोई रेगुलेटर मैं सहायक रखना चाहता हूं तो this law should be in parity with the earlier laws. All laws in government regarding regulators must have parity. तो इसलिए उस पैरिटी को लाने की ये कोशिश की गई है। लेकिन अगर मान लीजिए इनको लगता है कि मेरा एलओपी पे केस नहीं है, मेरा ये मिसयूज ऑफ एग्जेम्प्टेड फंड्स पे केस नहीं है, इसलिए मैं अपना क्रोध यहां पे निकाल दूं, तो फिर मैलाफाइडी कौन कर रहा है, ये तो देश की जनता तय करेगी।
चलिए, अच्छे दिन का इंतजार करते रहेंगे। IBN7 से बात करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।